सांत तुझी तन सांगत प्राण सत गुर ज्यान जान नै सांत देवा देव जनी लखावो आ सांत पापी साण ए जिडे ड्रामे वाज जिडे सांत मने बैठे ने इनना दे मैंनू दर्शन ना केते करा देओ इनना तो मैंनू दूर रखेओ वे सांत शावद सादू साथ शावद अन्ना ही महा पुरशा दे पर्थाएः कहे गए ने जिनना दी बानी सरीगुरु गरांत सभडेवेच दार्ज है जदो सांत शावद सा डार्त करने ने ताँ ओना दी ही गल सत्कुरू रवदाहजी महराजी का रहने जिनना दी बानी स्री गुरू गुरान सहीवदे विच दर्ज है आज ओन सानु दिखाई दे रहें जाने मूरतां जाता सत्कुरू रवदाहजी महराजी दी साड़े सामने जो होना तस्वीरां जा मूर्तियां रखियां जान दिया ने सही नहीं है ये सची नहीं है क्योंके उधों कोई कैमरे नहीं सी हुन्दे जेड़ी सानु असल बच उन्ना दी उधों दी मूर्ति मिल जावे लब जागी ऐसी देख लगे भी अईदान दे होंदे सी असल बेचे ए मानकार्त ने ते मानकार्त भी उन्ना बरलों बनाई यां जेड़े के हमेशा जिन्ना दा ब्रोदिस रवदाह जी रहे यां जेड़े आस रोपे देने है ना परन केसरी रंग दे अस हडे देरह आउते आशी देख दे आमता उड़ते जोगी रंग दे देने ए शत्तगुरु रवदाहजी महरा जी रंग नहीं है यह जोग मत मिचू आया जोगी रंगा आ आसी निशान सा भी उसे रंग देच ढूने है पगउत्ती विच्चों आया बार, पगउत्ती कहें दने ज्ञान नूँ, अकल नूँ, बुद्धी नूँ, पगउत्ती तों ही शावद पागत बनेया है, एदा मतलब एह है के एजडे महापुर्ष होए ने जिन्ना दे मूरेश पागत शावदां दा, एदा मतलब एह है ओ यान ने रब नो बुद्धी दे रहें पाया ला के ग्ञान नूँ मार के सबाढ़ या लाके, कइसी के कार दै पैसे रक दै पूल रख दै जो भी आसी अबात अचना होना होना है लेकन सानु और से टिंने मूर्ठी要 है उदे विच्चव गयाना नहीं भिल्यु वो कि ला बोल दिया, वो सिर्फ एक साड़े हो गया कि पखांड बनके रह गया, उत्थो आसी हासल की करके लेंगे, कुछ देके ही हो ने, लेके इसी उत्थो कुछ नहीं देंगे वहें गुरु जी का खालसा वहें गुरु जी की फते सतकार जो गुरु रूप सांसांगे जी हो जिमे के आप जिनू पता ही है के गुर्दवारा स्री गुरु रवदाह जी जमाल पर अबाना चंडिकार रोड बिखे सत गुरु रवदाह जी महराज जी दे चाली शाबदां दी विचार चल रही है सो आओ अपाज दा दो शाब्द है उदा पहला पाठ करिए ते फिर दी विचार करिए सत्नाम स्री वहेगरू आसा संत तुझी तन संगत प्राण सत गुर ज्यान जाने संत देवा देव संत ची संगत संत कथारस संत प्रेम माज दी जे देवा देव संत आचरण संत चो मारग संत चो लग उलगणी और एक मागूं पागत चेंता मन जनी लखावू असंत पापी सान रविदास पने जो जाने सो जान संत अनंते अंतर नाही रविदास पने जो जाने सो जान संत अनंते अंतर नाही वह गुरुजी का खालसा वह गुरुजी की फते सतकार जो गुरुरुप साथ संग जी ओ आप जी ने आसा राग दे वेच सत गुरुरुदाह जी महराजी दे इस शबदा पाठ सर्वन कीता है आओ अपा सारे राण मिलके एदी विचार करिए क्योंकि इस शबदे वेच संत दा जेकर बार-बार आया है जो संत शबद है ओ दा जेकर सत गुरुदाह जी महराज इस शबदे वेच पार-बार का रहे है जो संत शबद स्री गुरुदाह जी आ रहा है संत शबद है साद शबद है सादू शबद है ये दी बिचार करने जरूरी है क्योंकि चदो गुरु गरांट सहब नो कहा देता कि गुरु मानने उं गरांथ सब सिखन को हुकम है गुरु मानने उं गरांथ हुन जले संतने सादूने साधने एहे जल्या महाँ परशादी बाणे स्री गृु गरांट सहब चदर्ज है ये शब्द उन्ना दे परताय्य आरे है चाहे सादू सब्दा रेहा है चाहे संत शब्दा रेहा है चाहे साथ सब्फद रहा है आज ले बाहरत होन तो रे फिर देने उन्ना दे प्रताए नी है सत्त्कुरुर्पदाह जी महाराज उन्ना दे प्रताए नी बोल रहे ये संत और साध ओहन जिन्ना दी बाणी स्री गुरु गुरांसाहवदे बेच दार जाया है क्योंकि असल बेच गुरुआ दा मकसद की सी, महापुर्शां दा मकसद की सी, ओ की चवंदे सान क्योंकि संत अधी तो ओदों भी कोई कमी नदी सी, समसार दे वेचु ओथ ने बड़ा नुकसान कीता इस देश दा, दुनियादा समाज दा क्योंके वो सांत मानके साधु मानके साध मानके लोकानों रबनों तोड़ देता उन्ना ने उन्ना ने अपनी पूजा करोनी शुरू कर देती वो अपने अपनों ही रब मनन लग गए क्योंके जड़ा ब्रह्मन सी वो कन्धी मैं ही पगवा आना मेरी सेवा ही रब दी सेवा है इसे करके उझाद खांदा सी कि बज़नी दी हो आउं जाने जान तो यह सारा कैसि जल यहीं जी विचारतारा पैदा होई असमाजे विच उने इस समाजदा बड़ा नुक्स alors किता तो एजड़े लोग सी पग में कपड़े पाके संता वाला पेस बना के समाधिनू लुटना शुरू कर देता तो ओ जो अकाल पर वहगरू परमेशर है रब नालों लोकानू तोड़ देता ते अपने नाल जोड़ लेया जो सिख्खी लहर है जो पाक्ती लहर सी ओधा मकसद एही सी के लोकानू इन पखंडिया नालों तोड़ के ओ जो सच है आद सच जगाद सच हैपी सच नान खोसी पी सच जो एक है ओधे नाल जोड़ना है सारा मकसद ता एह है सारी कहाणी ता एह है तो इससे करके जो शावद सादू सांत जा साद गुरू गरांसाह वेच अउधा है पाई ये ना ता उद्धू पहला हो चुके उनन दे पर थाए है ना उद्धू बाद वेच गुरू गरांसाह वेच जदो दार्ज होगे ही महापोर्षा दे परथाई कहे गए ने जिन्ना दी बानी सिरी गुरु गरांद सहवदे वेचे दर्ज है तो एथे भी अपन जदो सांत साथ शावदे आर्थ करने ने ता ओना दी ही गल सत्ध्रु रगदाः जी महराज का रहने जिन्ना दी बानी सिरी गुरु गरांद सहवदे वेचे दर्ज है क्योंकि कहा आसा सांत तुझी तन संगत प्राण जो संत सब्द है एहे एदे तत्ते दे पैर चंकर नहीं है एक शंत बारे नहीं कह रहे है जिन्ने आदी भी संत दी बानी सिरी गुरु गरांद सहवदे चे द इक दे वारे संत जो तत्ता है इनूं अंकड नहीं है इस करके बाव बचन है बाव बचन होन करके उन्हा सारे ही संतां तेज लागू हुंदा है जिनना दिवानी स्री गुरु गुरांसाइव दिविच दर्ज है तो जिनने भी अपन पिछे शब्दा दी बिचार किती है सत्कुरु रुदाह जी महराज जी दे ओ संबोदन हो रहे ने परमातमा नूं हर शब्द उनना परमातमा बननू सेदता है परमातमा दी गल करता है परमातमा नू संबोदन होके ओ बोल रहे ने ते ओदे चो सिख्या असी लेनी है उन्ना दा जो सबोधन किती होई बानी है अकाल पुर्ख वहरू परमेशर दे पर थाए ग्यान असी हासल करना है ओ तो अपदेश हो दी सिख्या ओ तो सिख्या असी लेनी है तो इस करके सत्गुरु अबदाह जी माराज कहें दे हन संत तुझी तन संगत प्राण सत्गुर ग्यान जानने संत दे बादेव हे अकाल पुर्ख वहरू परमेशर मेरे लई जो सत्गुरू दा ज्यान है उसाकाल पुर्ख वहरू परमेशर दा जो ग्यान है शब्द रूप दे बेचे क्योंकर ग्यान नों परगड़ किता जा सकता दो तरह दिनाल एक लिखके एक बोलके हुन साड़े को ले जो गुरुआ दा ग्यान है जो महाँ पुर्शन दा ग्यान है और लिखके आया है शब्द रूप बेच आया है बानी रूप बेच आया है एही असल बेच गुरु दी मूर्त है गुर मूरत गुर शब्द है इस करके आज यह आज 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 आ जिदर सात्व गुरु रवदाहजी महराजी दी साध्य सामने जो होन तस्भीरां जा मूरतियां रख्यां जांदियाने सही नहीं है एस सची नहीं है क्योंके उदों कोई कैमरे नी सी हुंदे जेडी सानु असल बच उनना दी उदों दी मूरति मिल जावे लब जाए लब जा जाहे ए मूरति जिनना दे ब्रोद बिच सत्व गुरु रवदाहजी महराज रहे उनना बदलों साथे उते थोपी गई है ज्यादा तर अज दी जो मूरत सानु सत्व गुरु रवदाहजी महराजी दिखाई दिन दिया ए जोग मत बिच वाई हुई लगे दिया क्यों क्यो मानना मात हम एक तिनना तेननों चल रहे सन तो इनना भी चो जड़ा जोग मात सी जेड़ी आज दी सानू तस्वीर रखी जांदिया सत्गुरुवदाहजी महराजी दी ए जोग मत बिच्वाई है क्योंको देखो वसी आमतारते स्रोपे भी ओ जोगी रंक दे दिन्या जोगी लोग का नूँ जिस जोग नूँ कंडम गरता सत्गुरुवदाहजी महराजी ने जिस जोग मत नूँ कदम जोगी सर पावे नहीं तो गुण कथन पार जिड़े जोगी यां दे जोगी नूँ भी दे गुरुनू भी कह देता सत्गुरुवदाहजी महराजी ने के ओदा प पर किया जडे असी होन जोग मी जब पागमे कपड़े पाई फेर देने अजडे जडे संतने कशाते तो जो साध ने ए असल बेचे जोग मात दा रंग है जड़ा जोगी रंग है एक किताब आस रोपे देने ना परां केसरी रंग दे असाधे डे रहा होते आसी देख दे आमत कंडाम कर देता सत्सकुरुवदाहजी जोगी सरड़ा पावे नहीं तो जड़ कठ नवपार तो इस करके आसी प्राने समय देखे देख देख देखे अंगों, सट्गुरु दाहज जी महराज भी अखे नहीं कि कुंडल पाए हुए नहीं जा में जोगी बड़ी बड़ी कुंडल पाऊं देख वहां देखोंगे प्रानियों तश्वीर भी अप्रानियां फोर्ट्वेर लगेँ नहीं असी देख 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 देशी होनों खैर चाक दिती हैं गिंजाने ओन्नादे बड़े बड़े कुंडल मतलब आज दी जो सनों दिखाई दिन दी दे रही है सत्गुरुब दाहजी महरादी दी मूर्ती जा फोटो जा तस्वीर ए जोग मतबिचों कड़ी गई है ए असल नहीं है असल मूर्त उन्नादी है गुर मूरत गुर शब्द है उन्नादे लिखे होई शब्द उन्नादी लिखी होई बानी ही असल उन्नादी फोटो है असल उन्नादी तस्वीर है इसे करके इस शब्दे विच सत्गुरुब दाहजी महराज कांदे ने संत तुझी तन सं पराण सत गुरु ज्ञान जानने संत देवा देव जो संत ने ओनना महा पुरुशां दे आये हुए ज्ञाननू ही उनना दा सरीर संज देने संत तुझी तन संगत प्राण उनना दे नाल जुड़के ही जेड़ा उसा कालपरख बहगरू नाल जुड़या होया जिने उधी संगत किती होई है उधे जो प्राण हान जो जान है जंद जान वो जोड़ना ही उनना ले उनना ले उनना ले उधा ज्यान उधा उधा जो है तन है श्रीर है उन्ना वास्ति अद्धखाई दिन्दा श्रीर नी जो उन्ना दो पदेश जो शब्द रूप विच है जो बानी रूप विच है इस करके सत्गुरुदाहजी महराद कहां जोने सन्थ तुझी इतन संगत प्रान सत्गुरु ज्ञान जानने संथ देवा संत ची संगत संत कथा रास संत प्रेम माज जय दी जे देवा देव रहाओ या काल पुर्ख वेहर रूवे परमेसर मैंनू उन्ना संता दी संगत दे जो तेरे नाल जुडेने संत ची संगत संत कथा रास उन्ना दी जो कथा दा रास उन्ना दी कथा दा प्रेम उन्ना संता दी कथा किया दो तरा ดीयां कफा मां सडे समने प्रोश दितती या गया एक पाहत माल में चे रखे न हुई या जेलिनी या मानका अड़त करामाती कहानी या ने उन्ना भी कैलता गया भी ए संतादी कथा उन्ना भी संतादी कथा बना दिता गया पर सत्गुरू रवदाह जी थे माराज की कहेंदे ने संत ची संगत संत कथा रास जो संता दा ग्यान है जिता होया बानी रूप दे बिच मैं ओदी संगत करां ओस कथा दे बिचों ओस ग्यान दे बिचों पदेश दे बिचों मिले आ होया जो रास है ओ मैंनू दे संत ची संगत संत कथारास संत प्रेम मज जे दीजे देवा देवे अकाल पुर्ख वहगरू प्रमेशर जे तू देना है मैंनू उन्ना दा प्रेम उन्ना दी कथा उन्ना दी बानी दा प्रेम उन्ना दी सिख्या दा प्रेम उन्ना दे ग्य संत प्रेम माजय दीजे देवा देव रहाओ संत आचरण संत चो मारग संत चो ओलग ओलगणी ते मैंनू जो संत आचरण है जो संत आचरण है जो संत आचरणी करनी है जिस रास्ते चे संत चल रहे हैं उन्न सांत दी गल्ला जिन्ना दी बाणी शीरी गुरु ग्रामस सोई देविच दर्ज है संत आचरन संत चो मारग जिस रास्ते ते ओ चल रहेने कभीर साब चल रहेने नाम देव जी चल लेने खोर जो पहला महापरशोय पृरीद जी चल लेने जिस मार्ग देवते जेडा रास्ता उन्ना ने अपनाया है जो उन्ना दी करनी सी आचरन करनी उन्ना दा क्रेक्टर उन्ना दा चरित्तर जो सी की सी उन्ना दा जो मार्ग सी इस संसार दे विचों इस समाज दे विचों उच नीच नूँ खतम करना जात पात नू खतम करना दुनिया दे वेच एक ब्रभरता दा राजपाग कायम करना जिस दा पूरे दा पूरा कंसेप्ट सत्गुरु रवदाहजी महराजी ने अपने बेगम पुरे शाबदे वेच नुरूपन कर देता है सट्गुरु रवदाहजी महराजी ने जिस मारग दे उत्ते कभीर साव चले जा उस समय दे सारे महापूर से चले उनना दी गल्ला जी ना दी बानी स्री गुरु रवदाहजी महराजी कालपर्ख वेगरु परमेशर नू कहें देने कि ओहे जे मेरा आचरन भी बनादो ओही जी बचार दारा ओही जी सिख्या ओहे ग्यान मैनू भी देदो ते उस रास्ते दे उत्ते जिस रास्ते ते ओ चल रहे ने इस देश दे विच्चों जातपात चुवासूत नाबराबरी हर तना दा दो शोषन हो रहा है उनू खतम कारन दे जड़े मारग ते ओ चल रहे ने ओदे ते चल रहे ने मैंनू भी बल बुद्धी बख्सो संत आचरन संत चो मारग संत चो ओ लग ओ लगनी ते संतां दे सेवकां दी सेवा संतां दी सेवा मैंनू बख्सो उन्हाने बामन दी सेवा नी मंगी भी मैंसे ओदे सराद करया करां जा उनू होर मैं गउवा दान कर क्योंकि आमतो औरते हो इसेवा मनी जयंदीया उत्त में सेवा मन्नयां जञंदा सी ऐस्चेज नूं और दौत सथ सथ गूरु गषजी महरा Przyगता है य। सतंब्ष ओ सब्सक्रांदी सब्सक्राः मांम उप सेवा करोंना करोंना क्राइब कोfristת आट द्रें जनी लखाव असांत पापी सान एक मैं थ्वड़े कुलों होर मांग दाहां के मैंनू ओ पागती देवो और एक मांगू पागत चन्ता मानस जीदे नाल मेरियां सारियां चन्ता दूर हो जान मेरे दोख दले दर सारे दूर हो जान और एक मांगू पागत पागत की कहिंदने मैं अपा पिछले शाबदे विच भी विचार कीती है पागत शाबद पगवती विच्छों आया भाला है पगवती कहें दिने ज्ञाननूं अकलनूं बुद्धीनूं पगवती तों ही शाबद पागत बनेया है यह दा मतलब एए है के एजडे महापुर्श होएने जिन्ना दे मूरे पागत शाबदां दा अधा मतलब ज्ञгуों जन्य सबनल जन्यिक उंहने हुँग बुद्धी दे लाएं पाया लाखे वियां मोड़ानल सबसेव ने तार्मक लोग इअρα लोक ने असल दा जन्य कुझ औफिए बुद्धी न्यानल सेव सबनल का दूभ जन्य्दी नश्ट कर दे सी क्यों हुन अपमा जे मालन्यावी एक मूर्ति नो फ़ा मत्था टेक देयां उत्थे आसी की कर देयां पैसे रख देयां पॉल रख देयां जो भी आवाज रहोना होना रख देयां लेकन सानों उस जेड़ी मूर्ति आ है उदे बिच्छ ग्यांता कोई नहीं म तो ही कनसाइबट आज डेरेयां ते चाल रहा हा गॉर्दवानें चेही कुछ चाल रहा है असी गुरू गुर्ण सभ दे विच दे दर्शन कर ले गुर्दवारे जानने हा ता जो भी दासर पी यः पाँजर पी ये बीर पी सार पी या असी ओ गोलकदे विच पंवने हा मत अक्तिफित में आप प्र्शाद tracking करनों चले जान्याग सबसेखें और नोधे पर शी ख़ारती कारनों चले जहां जेंघतर शीघ्गाते ओंसरी जमें किस तरहरा वकामजखर बफ्रेंगें आखारमिन उन्मझ और रेहुए हमकाए दी कोशश कीती पर जो भी तुसी हासल करना है ओ पागती दे रहीं करना है पागत दा इच्छे आर्था ग्यान दे रहीं करना है अकल दे रहीं करना है बुद्धी दे रहीं करना है तो इस करके सत्गुरु उदाह जी महराज कांदे ने और एक मांगू पागत चिंता मन जीदे नाल मेरियां सारियां समस्यामा हल हो जान। चिंता मन जो देण वाली है, जो मन इच्छे फाल देण वाली है। क्योंकि आज आसी देख देएं, जो सा नू मिलिया है, जो सानू प्रापत है ऐस्ट में। आज चंगे गड़ियां चे तुर रहे हैं, अगेनों बदिया कार बन गए, तेस देखो किसे समय अची गड़ियां ना खेटी कार दे, गड़े होंदे सी, लकड़ दे, पई याले गड़े, अज किते तक पहुंच गी, बगयान किते तक पहुंच गया से, जहाज बन गे, ट्र की होई है संसार दे वेच ओहो ओ जो पक्ति है जो प्रमात्मा बनों प्रापत है सानु बुद्धी रूप दे वेच अकल रूप दे वेच जिसनु अकाश्टा तके हागा ए सारा कुछ ओदे कार्ण ही सानु मिले आ है इस करके सत्कुरुवदार जी महराज कंदे ने और एक मा मांगू पागत चंता मन ओ जो चंता मनी है जो सार मन इच्छे फाल देन वाली है क्योंकि आम तोरते यह पता लगया है कि आज तक जिन्ना जो सानु परमात्मा ने दमाग दे के पेजया संसार दे वेच साड़े अंदर राह के पेजया है मनुक ने सारी दुनीया दे वेच आज तक 11-20% ही इस्तेमाल कीता सिर्फ दास में अज नबे पर सेंट वों मही बंद पिया ईड़ी बड़ी चीप है पेजया परमात्मा ने सानू के आज तक 11-80% ही इस्तेमाल कर चूके हैं ते जासव प्रसंट इस्ते माल करन दे नाल ही आज दुनिया किन्नी तरक्की कर गया, साथा जीवन किन्ना सुखी हो गया, आ बिजली, होर जिनियां बिग्यान के खोज़ जाएं, डाक्टरी खोज़ जाएं, देखो जे आज जासी बुद्धी रहीं, खोजियां हो जाएं, अ कुछ बनी है साथले पले, तो इस करके जित्थे असी उस बुद्धी दे रहीं, जिनू पागती कहा गया, उस अकल दे रहीं, असी उस राबनू भी उसे रहीं ही मिलना है, ते संसार दे विच तरक्की भी, स्रीर कदियां लोडां भी, उस दे रहीं ही होनियां पूरियां, सत्य गुरु बदाहजी महाराजी कहें देने और एक मागून पागती चेंता मान, जनी लखाव असांत पाफी सण, मैंनू उन्धा दर्शन न दखायो, मैंनू उन्धा नेडे न लेके जायो, जनी लखाव असांत पापी सण, एक हों दा सांत, एक है असांत, तो इथे को, यह आ है के के जो गल, कफीर साभ ने कही हरके संत न आख्ये मानार्स के ठाग। अरु जू अज आू असंत न असल बिच संत न नी उन नू पपपी कह रहें ने किते मैं उनना दे लाड़ना मेनू लादेयो आज असांत पापी सण पाप जेडे मतलब गल्द कम कार देने आज होई ही रहा देख रहो की कुस नहीं हो रहा है सदे सामने है देश दे साब तो पांज बड़े सांत अज जेड़ां दे अंदर ने की कारना की बजा सारा अपनु पता हिए उन्ना दी गल सत्तगुरूरवदाहजी महराजी कार देने केते जनी लखावो असांत पापी सान ए जिड़े ड्रामे बाज जिड़े सांत मने बैठे ने इनना दे मैंनू दर्शन ना किते करा दे। इनना तो मैंनू दूर रखे ओ तो इस करके क्योंके गल एच्थे हो दी है कि अपना कैद ने या फिर रबनू कि में पाया जावे रबनू जी सांत होना चाहिए दा उह मला होंदा बाब के सांत तो बिना साद तो बिना सी रबनू ने मिल साकते पर जैसी सात्गुर रबदाह जी महराज दी दिड़ आई ना बचार करिये शावदां दी ता गल कुछ होर बन दीया क्योंके रबनू मेंन दी गलतां जेड़ी ये गल चाहिए आजी देटे सांत सारे देश दे की कैंदे ने ओके ने आओ थोनू रबनू मलाइए इन दी जित्थे गल खतम होंदिया ओ थो सात्गुर रबदाह दी शुरू होंदिया एक आदे ने तो साध्ये देर्यां ते आया करो असी थोनू रब्दे दार्शन करामांगे व तो वहि जान दे होने कि जड़े उथे जान देने, पर सत्गुरूर बदाहजी महराजता एथे खतमी कर देने गाल, पहले शब्दे विचे उनने कर देती गाल, के तो ही मोही मोही तो ही अंतर कैसा कानक क कटक जालतरंग जैसा, इनली बलाउनते शुरू हुन दिया, रबनू बलाओन ते खतम हों दिया गाल, सत्व गुरुर वदाहदी एथो शुरू हों दिया, कियो आसी उनु मिले ही हुए है, वो साथ अंदर भी या ते बाहर भी या, मेलना कीनु आ, लबीदा कीनु आ जड़ा ग्वाच्या होबे, जड़ा साथ एक कोले है, उदी खोज का दी, मिली यह होया, ओ मिल गया, गल हुन अईथों शुरू हो लिए, सत्व गुरु बदाहदी काइदेने, अईथों गल शुरू कर लिए है, कि समाज दे विच, अनपड़ता के हूँआ, गृबी के हूँआ, भेई मानी के हूँआ, ठगी के हूँआ, रिशबत खोरी के हूँआ हैं शुआ साथ के हो है राज जात पात के हूं है गल एच्थों शुरू हुं दिया रवदाह दी रब्दी गल जिते एक खतम करदेने उत्वा सत्गुरु रवधाह जी अग्यों शुरू करदे तो इसे करके सद्गुरु रवदाह जी महराज कहें देने के इनना तो मैंनू दूर रखे हो जनी लखाव असंत पापी साथ उनननू असंत कहा पापी भी कहा पखंडी भी कहा लोब भी कहा जिडे आज सानू दखाई दे रहे ने जान उनना तो पहला दखाई दे रहे सान जि जो जाने सो जान संत अनंते अंतर नाहीं सत्कुरी उदाह जी महराज कहें देने कि ओ बंदा से आना है असल विच अकल मंद बंदा ओ है रबदा से पने जो जाने सो जान जो इस गालनों समझे लेंदा है केस गालनों कि संत अनंते अंतर नाहीं अंतर ता मतलब ए अर्थ ए करन के आम तौरते नहीं इस सानु इस सांतार और रब एक को चीज ने इस तरह समझा और नहीं गलनी कि यह यह इते अंतर नहीं किया कि बेथ नहीं है संत किया अनंत किया पहला ये दो चीज़ां देपा बचार लिए अनंत है अकालपर्ख वहगरु प्रमेसर जीदा कोई अन्त परावार नहीं जिड़ा बे अंता उन्हों अनंत काया देता संत ओ है जिड़ा ओदा ही रूप ओदा एक कण केन साठे अंदर बैठा है ओ संता क्यो कोई सिम्मा नी ओ अनंत है ओ बे अन्त है ओ असीमत है लेकन ओदा ही रूप जड़ा साठे अंदर बैठा ओदा ही एक ताकत साठे अंदर जीदे कारण सी जिवने या ओ अंदर बैठी या उन्हों संत कहा गया क्योंकि ओदी सिम्मा संत दी सिम्मा ओ अनंत है लेकन फरकों न नहीं है दोनों इक्केई ने तो ही मोही मोही तो ही अंतर कैसा है यो दोनों इक्केई लेकन ओ अनांता ए संता संत दी सीमा ओ दी सीमा कोई नहीं है सो इस करके सत्गुरुबदाह जी महराज केंदे ने रवदास पने जो जाने सो जान संत अनंत अंतरना ही सत्गुरुबदाह जी महराज केंदे ने ओ बंदा से आना है ओ अकलमंद है जीने इस गलनू समझ लेया के ओ अनंत है ते साड़े अंदर जो अदर रूप बैठा है जो तो दा सुरूप मन्तू जो तु सुरूप है अपला मूल पछान जो मूल रूप विचो बैठा है ओ सीमत होके बैठा है ते बाहर ओ सीमत होके बैठा है तो इस करके इस गलनू जो बंदा समझ लेंदा है ते ओ स्याना है ओ अकलमंद है इते ही इस शबदी बिचार करते हुए पुलान चुकानी माफ़ी चांदा हुए मैं रजा लेना वैगरु जी का खाल सा वैगरु जी की फते है